नमस्कार दोस्तों, Indian Rail Musafir चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की जो ये वीडियो होगी वो होगी गोरखपुर जंक्शन उत्तर प्रदेश से अहमदाबाद जंक्शन गुजरात तक चलने वाली सभी ट्रेन्स की जानकारी के बारे में। हम इस एक वीडियो में सभी ट्रेन्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की जो वीडियो है वो है गोरखपुर से अहमदाबाद तक चलने वाली सभी ट्रेन की जानकारी एक ही वीडियो में मैं आपको दूंगा। इसमें हम बात करेंगे गोरखपुर से कौन कौन सी ट्रेन चलती है, उस ट्रेन का नाम क्या है, नंबर क्या है, कौन से दिन वो गोरखपुर से चलती है अहमदाबाद के लिए, कितने बजे वो गोरखपुर से डिपार्चर लेती है और अराइवल अहमदाबाद में कितने बजे तक, कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं, कितना समय लगाती है, कौन से दिन चलती है और उस ट्रेन में कौन कौन से कोचेस हैं और कितना डिस्टेंस कवर करती है और उसकी एवरेज स्पीड क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे। गोरखपुर से अहमदाबाद के बीच में वैसे 5 ट्रेनें चलती हैं। पांचों जो है मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। सबसे सुपर फास्ट ट्रेन है इस रूट पे मुजफ्फरपुर अहमदाबाद जनसाधारण एक्सप्रेस, जो कि 27 घंटे 20 मिनट में अपना समय जो है समय में अपनी यात्रा कवर करती है। और सबसे स्लोएस्ट ट्रेन है गोरखपुर ओखा एक्सप्रेस, जो कि 36 घंटे 45 मिनट का समय लगाती है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, आगे बात करेंगे एक एक करके हर एक ट्रेन की डिटेल के बारे में बात कर लेंगे जो भी गोरखपुर से अहमदाबाद के बीच में चलती है उसके बारे में बात करेंगे। एक एक करके पांचों की पांचों ट्रेनों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहली ट्रेन जो कि गोरखपुर से अहमदाबाद के बीच में चलती है वो है मुजफ्फरपुर अहमदाबाद जनसाधारण एक्सप्रेस। ये वैसी ट्रेन जो है मुजफ्फरपुर से बनकर चलती है, बट मैं आपको गोरखपुर से अहमदाबाद की जो जानकारी दे रहा हूँ। मुजफ्फरपुर अहमदाबाद जनसाधारण एक्सप्रेस जो है गोरखपुर जंक्शन से हर शुक्रवार को सुबह 4:20 पे 3 नंबर प्लेटफॉर्म से चलती है और 27 घंटे 20 मिनट का समय लगाती है अहमदाबाद तक पहुंचने का। अहमदाबाद में ये ट्रेन जो है अगले दिन सुबह 7:40 पे 10 नंबर प्लेटफॉर्म पर जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त करती है और इसके तकरीबन 18 स्टेशन हैं। 1461 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे 53 किलोमीटर पर आवर है। इसमें सिर्फ सेकंड सीटिंग यानी कि जनरल डिब्बों के कोच हैं और मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। ईस्ट सेंट्रल रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है। ये सबसे सुपर फास्ट ट्रेन है पांचों ट्रेनों में से गोरखपुर से अहमदाबाद के लिए। गोरखपुर से अहमदाबाद के लिए जो दूसरी ट्रेन है और कह सकते हैं सबसे स्लोएस्ट ट्रेन है वो है गोरखपुर ओखा एक्सप्रेस। ये वैसे गोरखपुर से ही बनकर चलती है, बट ये अहमदाबाद नहीं ओखा तक चलती है, बट मैं आपको अहमदाबाद तक की जानकारी दे रहा हूँ। तो गोरखपुर जंक्शन से हर थर्सडे यानी कि बृहस्पतिवार को ये चलती है, सुबह 5 बजे 9 नंबर प्लेटफॉर्म से चलती है और 36 घंटे 45 मिनट का समय लगाकर ये ट्रेन जो है अहमदाबाद जंक्शन में शाम के 5:45 पे 3 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके पहुंचती है और इसके तकरीबन 29 स्टेशन हैं। 1793 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है 50 किलोमीटर पर आवर। इसका ट्रेन नंबर है 15045। इसमें second AC, third AC, sleeper class और जनरल डिब्बे हैं। मेल एक्सप्रेस टाइप की ट्रेन है। नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है। इसके बाद जो तीसरी ट्रेन है इस रूट पे चलती है जो कि गोरखपुर से अहमदाबाद के बीच में डायरेक्ट ट्रेन है, वो है गोरखपुर अहमदाबाद एक्सप्रेस, जो कि गोरखपुर जंक्शन उत्तर प्रदेश से हर सोमवार और शनिवार को सुबह 5 बजे 9 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है और 30 घंटे बाद ये ट्रेन जो है अहमदाबाद जंक्शन में सुबह 11 बजे पहुंचती है अगले दिन। इसके तकरीबन 28 स्टेशन है। इसका ट्रेन नंबर है 19410। ये जो ट्रेन है इसका ट्रेन नंबर है 19410 ट्रेन नंबर है और गोरखपुर से अहमदाबाद की जो दूरी है 1570 किलोमीटर के करीब ये ट्रेन कवर करती है। एवरेज स्पीड जो है इस रूट पे वो है 52 kilometre per hour. Mail express type की ट्रेन है। वेस्टर्न रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है और LHB coaches वाली ट्रेन है। अगर कोचेस के बारे में बात करें तो इसमें second AC, third AC, sleeper class और जनरल डिब्बे हैं। तो ये जो ट्रेन है हर सोमवार और शनिवार को चलती है। इसके बाद जो चौथी ट्रेन चलती है इस रूट पे वो है गोरखपुर अहमदाबाद एक्सप्रेस, जिसका ट्रेन नंबर है 19490। ये मंगलवार को छोड़ के बाकी सारे दिन चलती है, हफ्ते में 6 दिन चलती है। और ये जो ट्रेन है गोरखपुर अहमदाबाद एक्सप्रेस, इसका ट्रेन नंबर है 19490। ये जो ट्रेन है गोरखपुर से मंगलवार को छोड़ के बाकी सारे दिन चलती है। रात के 9:30 पर ये रवाना होती है। 30 घंटे 40 मिनट बाद ये ट्रेन जो है अहमदाबाद जंक्शन गुजरात में सुबह 4:10 पे 9 नंबर प्लेटफॉर्म पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है। इसके तकरीबन 20 स्टेशन हैं। 1684 किलोमीटर का डिस्टेंस जो है कवर करती है। एवरेज स्पीड जो है वो है 54 kilometre per hour. Mail express type की ट्रेन है। वेस्टर्न रेलवे जोन जो है ऑपरेट करता है। इसमें second AC, third AC, sleeper class और जनरल डिब्बे हैं। LHB coaches वाली ट्रेन है। इसके बाद जो आखिरी ट्रेन जो इस रूट पे चलती है गोरखपुर से अहमदाबाद के बीच में वो है गोरखपुर से चलने वाली Muzaffarpur Porbandar एक्सप्रेस। इसका ट्रेन नंबर है 19270। ये जो ट्रेन है हर इतवार और सोमवार को चलती है। ये वैसे मुजफ्फरपुर बिहार से पोरबंदर गुजरात के बीच में चलती है, बट मैं जो आपको डिटेल्स बता रहा हूँ वो गोरखपुर से अहमदाबाद की बता रहा हूँ। ये अहमदाबाद नहीं, अहमदाबाद के दूसरे स्टेशन चांदोलिया स्टेशन पर पहुंचती है, जो कि अहमदाबाद से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पे है। चांदलोडिया, सॉरी मिसस्पेल हो गया था। गोरखपुर जंक्शन से हर इतवार और सोमवार को रात को 10:40 पर चलती है और 30 घंटे 20 मिनट का समय लगाती है यह चंदलोडिया पे पहुंचने के लिए, और हर मंगलवार और बुधवार को ये पहुंच जाती है। सॉरी दोस्तों अगर कुछ मिस स्पेलिंग हो गई हो, पढ़ने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है। और इसका जो डिस्टेंस है ये 1684 किलोमीटर का कवर करती है और 56 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से चलती है। इसमें second AC, third AC, sleeper class और जनरल डिब्बे हैं। ICF coaches वाली ट्रेन है। इसके अलावा इस ट्रेन में एक पेंट्री कार का कोच भी शामिल है। दोस्तों इसी के साथ गोरखपुर से अहमदाबाद तक चलने वाली सभी ट्रेन की जानकारी की वीडियो जो है समाप्त होती है। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं, या अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह की अन्य वीडियोस बनाता रहूँ तो भी कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।